नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने इस YouTube channel all about life में। इस वीडियो में हम कंपैरिजन करने वाले हैं दो पॉपुलर क्रीम का। पहला है fair and lovely glow and lovely advanced multi vitamin cream, दूसरा है Pond's white beauty spotless fairness cream. सबसे पहले हम इनके प्राइस और साइज़ को कंपेयर कर लेते हैं। फेयर एंड लवली का प्राइस है fifty six rupees twenty five gram के लिए, पॉन्ड्स का प्राइस है sixty seven rupees twenty three gram के लिए। पॉन्ड्स ज़्यादा महंगा है फेयर एंड लवली से। दोनों आपको दस रुपये के ट्रायल पैक में मिल जाएंगे। दोनों आउटर कार्डबोर्ड बॉक्स में आते हैं। दोनों ट्रेवल फ्रेंडली हैं। इन दोनों में ही पैराबिन है। इनका सेल्फ लाइफ है तीन साल। इनका इंग्रेडिएंट आपको पैकेजिंग पर क्लियरली पढ़ने को मिल जाएगा। टेक्सचर की बात करें तो वन बाय वन इन दोनों को मैं अपने हाथ पर अप्लाई करके आपको दिखा रही हूँ। पॉन्ड्स से ज़्यादा थिक टेक्सचर है फेयर एंड लवली का। अब मैं इन दोनों क्रीम को अपने चेहरे पर लगाकर दिखाती हूँ। आधे चेहरे पर मैं लगाऊंगी फेयर एंड लवली और आधे पर पॉन्ड्स। सबसे पहले मैंने फेयर एंड लवली लगाया है। ये स्किन पर इजीली ब्लेंड होता है और क्विकली एब्जॉर्ब हो जाता है, पर ड्राई स्किन को ये खींचा खींचा और भी ज़्यादा ड्राई बना देता है। तो ड्राई स्किन को मैं फेयर एंड लवली रिकमेंड नहीं करूँगी। इसको ऑयली स्किन वाले इस्तेमाल कर सकते हैं। अब मैं पॉन्ड्स क्रीम लगा रही हूँ। पॉन्ड्स को बनाया गया है नॉर्मल स्किन के लिए। इसको ड्राई स्किन, ऑयली स्किन दोनों इस्तेमाल कर सकते हैं। स्किन में ये भी बहुत ही क्विकली एब्जॉर्ब हो जाता है। मेरी ड्राई स्किन है तो मुझे पॉन्ड्स ज़्यादा पसंद आया। इन दोनों का फ्रेगरेंस स्ट्रॉन्ग है। जिनको ज़्यादा पसीना होता है उन्हें पॉन्ड्स लगाना चाहिए। Fair and lovely sweat absorb नहीं करता। दोनों क्रीम स्किन पर वाइट कास्ट देती है। मार्केट में दोनों ही आपको इजीली मिल जाएगा। आप चाहें तो इन्हें ऑनलाइन भी परचेज़ कर सकते हैं। इनका परचेज लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। पॉन्ड्स स्पॉट पर भी काम करता है, फेयर एंड लवली स्पॉट्स पर काम नहीं करता। मुझे ओवरऑल पॉन्ड्स क्रीम ज़्यादा पसंद आया। इन दोनों क्रीम में आपका फेवरेट कौन है मुझे कमेंट के ज़रिए ज़रूर बताइएगा। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। ऐसे और भी वीडियोस देखने के लिए इस वीडियो को लाइक करें। Take care, be healthy, be safe, bye bye.